हेलो दोस्तों, <clears throat> कैसे हैं आप सब। आप लोग देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल राजू टेक्निकल। जी हाँ दोस्तों, बात आती है led bulb की बॉक्स के बारे में। हम लोग क्या करते हैं, raw material ले लेते हैं, लेज़र प्रिंटिंग करा लेते हैं या पैड प्रिंटिंग करा लेते हैं। उसके बाद हमको ज़रूरत पड़ती है led bulb packing box की, यानी कि led bulb ऐसे तो बिकेगा नहीं, हमें बेचना होगा किसी न किसी डिब्बे में रखकर। और मेरी पहली प्राथमिकता ये होती है कि led bulb की हाउसिंग पर जो नाम प्रिंट है वही नाम हमारे बॉक्स पर भी प्रिंट हो तो बेचने में ज़्यादा अच्छा होता है। अगर सपोज़ करिए आपने एक के लाइट प्रिंट करा लिया और आपने डिब्बा इको स्मार्ट का लगा दिया तो मार्केट में बेचने में बड़ी दिक्कत आती है। तो इससे अच्छा यह होता है कि आप जो भी एलईडी पर प्रिंट कराएं तो वही आप अपना बॉक्स भी उसी नाम का आपका होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आज इसी के बारे में बात करूंगा कि अगर आप बिज़नेस करते हैं तो डिब्बा आप कहाँ से बनवाएंगे और क्या रेट में आएगा, मैं इसी की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों बताते हैं। अगर आपको डिब्बा बनवाना हो led bulb का, आप एलईडी का काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है एक ब्रांड बनाकर बेचेंगे तो आपका ज़्यादा बिकेगा मार्केट में, क्योंकि जो एलईडी पर प्रिंट होता है वही बॉक्स पर होता है तो बेचने में कोई दिक्कत नहीं आती है। बाकी एलईडी पर कुछ और लिखा होता है, बॉक्स पर कुछ और लिखा होता है, तो मार्केट में बेचने में बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो जितने भी कस्टमर हैं, जितने हमारे कस्टमर हैं या कोई और अदर भी अगर कोई काम कर रहा है एलईडी का, तो ये वीडियो इसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो एलईडी पर हो वही बॉक्स पर हो तो बेचने में बड़ी आसानी होती है। तो इसलिए आपको डिब्बा बनवाना चाहिए। तो आप डिब्बा कहाँ से बनवाएंगे? अगर आपके आसपास में कोई प्रिंटिंग प्रेस वाला है तो वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं और डिब्बा बनवा सकते हैं। अगर आप नहीं बनवा पा रहे हैं तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपका डिब्बा बनवा दूंगा। तो मैं आपको डिब्बे की क्वालिटी दिखाता हूँ। जैसे देखिए, ये देखिए, ये हमारा पावर मैक्स के नाम से ये packing box है। देख रहे हैं यहाँ पे एलईडी पर भी ये पावर मैक्स प्रिंट हुआ है और ये डिब्बे पर भी आपका एलईडी पावर मैक्स लिखा हुआ है। यानी जो एलईडी पर होगा वही आपका बॉक्स पे होगा, तो बेचने में कोई दिक्कत नहीं, आराम से बिक जाएगा। तो इस तरीके का डिब्बा बनवाएंगे तो हमारे पास बन जाएगा। एक ये हमारा डिब्बा हो गया, एक ये लाइट का, ये देखिए। अगर इस टाइप का डिब्बा बनवाएंगे तो ये भी बन जाएगा। अगर रेट की बात करते हैं तो ये रेट, ये रेट इन दोनों का सेम है, ठीक है। और एक ही लाइट का डिब्बा हमारे पास एक और है, ये देखिए। अगर इस टाइप का बनवाना चाहें तो इस टाइप का भी बन जाएगा आपका, और कोई प्रॉब्लम नहीं, आराम से बन जाएगी। अगर आप जनरल डिब्बा टाइप में बनवाना चाहते हैं ये इस टाइप में, तो इसमें भी बन जाएगा। इस पर कोई नाम नहीं, led bulb लिखा हुआ, इस टाइप बन जाएगा। तो दोस्तों सबके डिफरेंट डिफरेंट रेट हैं। अगर आप ये जो डुप्लेक्स होता है, इसका जो कागज़ होता है, जिसे बोलते हैं, जिसे डुप्लेक्स बोलते हैं, इसका जिस जितना ज़्यादा जीएसएम होगा, ठीक है, तो उससे ज़्यादा इसका रेट आएगा। ये दो सौ पचासी जीएसएम का डुप्लेक्स लगा हुआ है इसमें। तो ये अगर इसकी रेट की बात करते हैं तो करीब आपका एक रुपये पचास पैसे के आसपास आपका बन जाएगा। और अगर इसी में आप लेमिनेशन करवाएंगे और लेमिनेशन कराने के बाद इसके डुप्लेक्स थोड़ा सा हैवी करवाएंगे तो करीब आपका कम से कम एक रुपये अस्सी पैसे पचासी पैसे के आसपास चला जाएगा। तो यानी कि एक रुपये पचासी पैसे बोले तो एक रुपये नब्बे पैसे में आपको लेमिनेशन के साथ हैवी क्वालिटी में डिब्बा बन के आपका रेडी हो जाएगा। और अगर इसी क्वालिटी में जो ये इसमें देख रहे हैं, इसमें लेमिनेशन नहीं है, अगर इसी में लेमिनेशन कराएंगे तो लेमिनेशन कराने पर आपका एक रुपये साठ पैंसठ पैसे के बीच में आपका डिब्बा बन जाएगा। ये जो ये क्वालिटी है, ये क्वालिटी है, इस क्वालिटी में आएंगे तो हल्का सा ये क्वालिटी लो है, ये करीब आपका बन जाएगा मान चलिए कि एक रुपये पाँच दस पाँच पैसे का अंतर आता है बस। तो एक रुपये पैंतालीस पैसे या चालीस पैसे के आसपास ये डिब्बा, ये ये भी डिब्बा आपका बन जाएगा। अगर अगर आप डिब्बा बनवाना चाहते हैं तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, अच्छे रेट में आपका डिब्बा बनवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं आती। इसमें प्लेट और डाई का पैसा एक्स्ट्रा लगता है और मिनिमम क्वालिटी जो होती है डिब्बे की तो कम से कम चार हज़ार है। अगर आप पहली बार में डिब्बा बनवाएंगे तो कम से कम पहली बार में क्या, जितनी बार भी डिब्बा आप बनवाएंगे तो आपका चार हज़ार ही डिब्बा बनेगा। तो चार हज़ार डिब्बे का आप जोड़ लीजिएगा, प्लस इसका एक्स्ट्रा चार्ज पहली बार में लगता है वो लगेगा। तो इंक्लूड आल मान चलिए कि पचासी छियासी सौ रुपये में आपका चार हज़ार डिब्बा बन के रेडी हो जाएगा पहली बार में। उसके बाद अब नेक्स्ट टाइम बनवाते रहेंगे तो वही आपका ये चौंसठ सौ पैंसठ सौ में डिब्बा बन के रेडी हो जाएगा। तो जो भी कस्टमर हैं जो led bulb बेचते हैं, अगर आप उस उनके आसपास कोई प्रिंटिंग प्रेस वाला है तो वहाँ पे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं और उनसे अपना डिब्बा बनवा सकते हैं। अगर आप मेरे से बनवाना चाहते हैं तो मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और कांटेक्ट कर लेना, मैं डिब्बा आपका बनवा दूंगा अच्छे रेट में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और किसी को भी अगर led bulb ka raw material चाहिए तो raw material भी हमारे पास अवेलेबल है, raw material मिल जाएगा। और जैसा कि सब जानते हैं कि मेरा ऑफिस लखनऊ में है, लखनऊ आलमबाग। तो यूपी में अगर इधर जितने भी लोकल डिस्ट्रिक्ट हैं मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। जो दिल्ली के आसपास हैं तो आप दिल्ली वाले दिल्ली से ही माल ले लीजिए, क्योंकि दिल्ली के रेट में यहाँ के रेट में काफ़ी अंतर काफ़ी अंतर नहीं आता, उतना अंतर आता है जो किराया लगता है। फिर भी अगर दिल्ली के आसपास है तो उनके लिए दिल्ली बेटर है, और लखनऊ के आसपास है तो मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं यही बता रहा था कि अगर डिब्बा बनवाना हो तो मेरे से कॉन्टैक्ट कर लीजिए। Thank you for watching.